So guys, today's poem is Letter from Pahambir, written by Desmond L. Kharmawphlang. So guys, आज का ये जो पोएम है ये खासी पोएम है, ये लेटर फ्रॉम Pahambir ये खासी राइटर ने लिखा है। आ, ये खासी में भी लिखते हैं और इंग्लिश में भी लिखते हैं। Letter from Pahambir Desmond L Kharmawphlang जो है ये नेहरू यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं कल्चरल स्टडीज़। तो गाइस ये जो लेटर्स फ्रॉम Pahambir है ये एक तरह का जर्नी है जो <coughs> अपने पुराने रिचुअल्स की तरफ आगे बढ़ता है ये डेस्मोंड एल खारमावप्लांग का। ठीक है, तो शुरुआत ऐसे होती है पोएम की, at sundown we set out in a car past silent dark huts, cicadas buzzing the dusk. We have left the church far behind, glowing strangely in pallid arrogance through the dusk kicked up by our passing. ये बोल रहे हैं कि बहुत पीछे हम लोग छोड़ के आ गए हैं चर्च को, और वो एक अंधेरे में वो गाड़ी से निकले और बहुत पीछे उन्होंने अपने जो चर्च को छोड़ दिया है। और ये जो पास्ट साइलेंट बोल रहे हैं, ये पास्ट जो है पोएट के पास्ट से रिलेट करता है। उनका जो पुराना पास्ट है, मतलब पुराना जो कल्चर है, वो अभी चुप हो चुका है। क्यों चुप हो चुका है, उसी को ढूँढने के लिए ये पोएट आगे बढ़ रहे हैं। We left the church far behind, ये चर्च जो है वो एकदम चर्च को भी पीछे छोड़ चुके हैं और एरोगेंस सबको पीछे छोड़ चुके हैं। अभी वो एकदम पालिड, एकदम दिखाई नहीं दे रहा है, एकदम जो है वो अंधेरा हो चुका है। तो चर्च से वो धीरे धीरे बहुत दूर चले गए हैं। Village curts turn quarrelsome as we city men wait the verdict of reception smoking uneasily outside the village chief's abode. ये इस पोएम में, इस स्टेंजा में वो बोल रहे हैं कि दे ये जो कर्ट्स है, कर्ट्स टर्न टू क्वारलसम, ये कर्ट्स है, ये गाइस कर्ट्स जो होते हैं जैसे कि गली में कुत्ते भौंकते हैं वैसे ही, लेकिन ये जो कर्ट्स है ये वहाँ के जो जो नेगेटिव लोग होते हैं, जैसे कुछ अगर कोई अगर पुराने कल्चर में जाने की कोशिश कर रहा हो या फिर बात कर रहा हो, तो कुछ जो नेगेटिव लोग हैं वो वहाँ पे क्वारल करते हैं, वहाँ पे झगड़ा वगैरह करते हैं विलेज में, उन सब के बारे में वो बोल रहे हैं कि लेकिन पोएट जो है वो रैशनल है, तो वो वेट करते हैं, जैसे कि as we city man wait, और उसके बाद वो विलेज चीफ के पास जाते हैं। उसके बाद दूसरा स्टेंजा है, we come I plead to learn not to teach, we come with longing, we are the forgetful generation, our hearts tapping a rhythm spawned in shame, a shame that split our present from past.
We have sucked for so long on a wisdom of falsehood, we are ourselves own our own worst enemies. ये एक सेल्फ रियलाइजेशन भी है और एक तरह का एपोलॉजी भी है उनका कि ये आ, ये बोल रहे हैं कि ये हम यहाँ पे आए हैं सीखने के लिए सीखने के लिए लेकिन सिखाने के लिए नहीं। हम लोग अपना जो जनरेशन फॉरगेटफुल जनरेशन हम लोग जो है अपने जो पुराने जो कल्चर है वो सब भूल रहे हैं और एक शर्म जैसे हो मुझे बहुत शर्म आ रही है पोएट बोल रहे हैं बहुत शर्म आ रही है कि मैं अपने जो पुराने रूट से उससे अलग हो गया। हम लोग बहुत मतलब बुरे रोड पे चल चुके हैं एक अलग ही अलग ही रोड पे हम लोग जा चुके हैं। हम लोग ही अपने खुद के बहुत बड़े दुश्मन हैं enemies. A fire dances crazily throwing shadows on the hard mud floor and good laughter swells like moonlight. Someone breaks out in song and hundred feet tap unsteadily punctuation around the weird tune. इस स्टेंजा में बोल रहे हैं कि एक रिचुअल है वहाँ का खासी जो रिचुअल है खासी कल्चर जो Maghalaya का जो खासी कल्चर है वो रात को पूरे रात को वो गाते हैं और आ, नाचते भी हैं। तो गाइस ये जो खासी कल्चर को वो मतलब रिप्रेजेंट कर रहे हैं इसमें जैसे बंगाली में जागरण होता है और हिंदी में जैसे जगराता होता है वैसे ही ये खासी लोग भी रात को पूरी रात जाग के गाना गाते थे। अभी भी शायद हो रहा हो कि या नहीं वो पता नहीं है। Voices intone, hands fashion leaved plates to hold food for the man ये तो सबको पता ही होगा। From the big city I shove more brushwood into the fire. ये जो लाइन है ये बहुत एक ट्रिकी और एक सिंबॉलिक लाइन है। ये I shove more brushwood into the fire from the big city, क्योंकि ये जो सिटी लोग है, सिटी कैसे बनता है? सिटी बनता है जंगलों को जलाने के बाद। तो इसीलिए वो बोल रहे हैं कि मैं सिटी से हूँ, इसीलिए मैंने तो और भी ब्रशवुड जो है मतलब वहाँ का जो जो झाड़ है वगैरह वो सब तो मैंने आग में बहुत जल्दी से ही बहुत ज़्यादा ही डाल दिया। ठीक है। ऊदी, ऊदी का मतलब Udi squat on the floor. Udi जो है ऊ मतलब उ, यू का मतलब है ही और डी का मतलब है एक आ, ऐसे ही एक आदमी को ऊदी जो है एक साथ अगर बोले तो ऊदी का मतलब है एक ऐसा आदमी जो रिचुअल्स करता हो, जैसे कि वो एक पूजा करता हो, एक पुजारी की तरह हो। जैसे कि हिंदू में पुजारी होते हैं वैसे कि खासी में उदी होता है। U Di squat on the floor, ये जो ऊ है, यू है, यू का मतलब है ही है, ठीक है, ही, ये लड़के को सिंबलाइज कर रहा है, आदमी को, औरत को नहीं। ये एक तो उदी में देखिए, U Di squats on the floor, garlanded hand extended hooded eye stealing tiny light from the fire, see the diplin. D ये जो डिपलिन है, डिपलिन का मतलब है एक वुडन बोर्ड है, और ये वुडन बोर्ड में एक को फोड़ के, एक को बैक कर मतलब तोड़ के वहाँ पे एक पूजा किया जाता है। ये उनका अलग खासी कल्चर का एक एक रिचुअल है। Spattered with good red mud, ये गुड रेड मड भी एक मिथ से लिया हुआ है। ये खासी में एक मिथ है कि रेड मड से बने हुए एक खासी शिलोंग में एक लेक है, लेक के नीचे एक रेड कलर का मड होता है, उस मड से अगर कोई भी अगर चीज़ बनाया जाए, जैसे कि कोई पॉट वगैरह बनाया जाए, तो वो बहुत सेक्रेड होता है, ठीक है। तो good red mud have stored centuries of prayers for harvest a hunt. Okay, our bellies understand hunger, our hands are shaped by it. It है, it is black as only good smoke can make it. It has told my children stories for countless years now, so wait for the night to grow and endure our difficult ways. ये इस लाइन में ये जो रेड मड के बारे में भी बोल रहे हैं कि इसी रेड मड से जो पॉट बनते थे उसी से ही मेरे पुराने जो लोग हैं उसका हाथों का शेप, मतलब ये पुराने कारीगरों को बोल रहा है जो पुराने ज़माने में वो रेड मड से जो पॉट बनाते थे, ये उनको भी ये डेडिकेट कर रहा है, डेडिकेट करके बोल रहा है कि पुराने लोगों को कैसे इसने सिखाया था कि कैसे पॉट बनाना वगैरह उस रेड मड से, और उससे बहुत सारे मिथिकल स्टोरीज भी थे, जैसे कि मैंने बोला ये मिथिकल खासी कल्चर है, मिथिकल स्टोरीज बोला जाता था कि इस पॉट को इस भगवान ने वगैरह वगैरह से बहुत सारे मिथिकल स्टोरीज थी, ठीक है। और हम लोग उससे कैसे दूर हो गए हैं, so wait for the night, wait for the night इसलिए है क्योंकि रात को ही वो लोग स्टोरी सुनाते थे, ठीक है, लेकिन हम लोग वहाँ से एकदम सेपरेट हो गए हैं, हम लोग बहुत दूर जा चुके हैं, इसलिए वो दुखी भी है ये जो हमारा जो पोएट है वो। तो U Di strips to loin cloth and bears a hunched back scarred like, uh, scarred like a honing stone upon which hungry blades lick like tongues. ये उदी जो है एक क्या कर रहे हैं कि एक धोती जो है धोती पहन रहे हैं, बहुत आराम से धोती पहन के पीछे डाल रहे हैं, और एक स्टोन जो है, आप लोगों को पता होगा कि शिलोंग में बहुत सारे स्ट्रीम्स हैं जहाँ पे पत्थर मिलते हैं, तो ये शिलोंग का ही कल्चर है, उसको एकदम पत्थरों को शेप देते हैं, जैसे पानी शेप देता है वैसे ही शेप दे के वो एक रिचुअल करते हैं। With trembling voice he gazed blindly at the night. ये जो उदी के बारे में ही बोल रहे हैं, ये ये ट्रेम्बलिंग वॉइस में वो बहुत पूरे रात एकदम बहुत अच्छा गाना गाते हैं। Tension cording his throat like Venice tying over nothing into a knot of one race of skin and blood chanting the song. ये बोल रहे हैं एक इन लाइन में कि ऐसे गाना गा रहे हैं जैसे किसी ने इनका गला मतलब दबा लिया है, एक वेनिस, वेनिस ने पूरा इनका गला दबा लिया है और एक गांठ बांध ली हो जैसे कि सारे दुनिया का जो रेस है वो एक ही है, ब्लड भी एक ही है, और उनके गाने में ये सब पता चलता है। जैसे कि आजकल रेसिज्म तो बहुत हो रहा है, लेकिन ये उससे उल्टा है। ये खासी सॉन्ग में हमेशा यूनिटी होती है और ये पूरे दुनिया के बारे में, दुनिया को एक करने वाले जैसे गाने हैं वो ये खासी सॉन्ग मतलब रेसिज्म से उल्टा वाला गाने ये लोग गाते हैं। ये लास्ट स्टेंजा में आते हैं। The stories burn our memories like distance meteor sharing. मतलब ये जो ये पोएट बोल रहे हैं कि ये जो स्टोरीज हैं ये सब हमारे जो एक जल के राख हो जा रहे हैं, ये सब हमसे बहुत दूर चले जा रहे हैं। जैसे कि कोई उल्का पिंड आके हमारे नज़दीक से चला गया और हमारे जैसे उल्का पिंड जैसे ही जाता है तो पानी सब सुखा देता है, वैसे ही हमारे जो एकदम गर्म करके हमसे सारे <coughs> जो पुराने स्टोरीज है सब लिखे जा रहा है। The unnamed gloom by their light I examine the great hurt I carry in my soul for having denied my own. ये एक अननेम्ड ग्लूम है, ये एकदम हताश हो रहे हैं, एक अननेम्ड ग्लूम, एक अलग सा हताश है, हताशा है इनमें कि इनके लाइट से, लाइट को मैंने एग्जामिन किया और मैंने, मुझे ऐसा लगा, ये पोएट बोल रहे हैं, मुझे ऐसा लगा कि मैं कितना अच्छा कल्चर मैं अपने दिल में लेके जा रहा हूँ, दिल में अपने दिल और अपने सोल में एक बहुत ही अच्छा कल्चर जो हम है वो मेरे अंदर है, लेकिन मैं इस बात से बहुत दुखी हूँ कि मेरे ही अपने लोग इस चीज़ को डिनाइट कर रहे हैं और दूसरे कल्चर और दूसरे वेस्टर्न कल्चर की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। ये मैं बहुत दुखी हूँ। एक तरह का ये पोएट का सॉरी फीलिंग हो रहा है, ठीक है। तो guys I hope you guys will understand this and thank you, thank you so much.